हाँ हेलो सुधा चलना सौपिंग करके आते हैं साथ में मज़ा आएगा सौपिंग के लिए एक मिनट रुखना न मैं अपने पती से पूछ के बताती हूँ मैं उनसे बिना पूछे न कोई काम नहीं करती हम बोलतो है सुरी जैसे हर काम पूछ कर करती है सुनो आज मैं अपनी सहलियों के साथ सौपिंग पे जा रही है आज रात का खाना बना लेना टीवी मत देखते रह जाना बैठके ठीक है उन्होंने परमिसन दे दी कहा है अपना ध्यान रखना और जल्दी आ जाना बस सुनो मुझे दो हजार रुपे दो ना एक मजबूर बे सहारा गरीब औरत की मदद करनी है मैं सोच रही हूँ उसे एक साड़ी खड़ित की दे दू उसका पती उस पर बिल्कुल विध्यान नहीं देता है हाँ गरीबों की तो मदद करनी ही चाहिए रुको जड़ा पर्श लेकर आओ तो हाँ येलो न येलो देखो मैं कैसी लग रही हूँ अरे वाँ ये साड़ी कबली बहुत सुन्दल लग रही हो कल ही तो तुमने पैसे दिये थे न लेकिन पैसे तो मैंने बेसाहरा और गरीब आउरत के लिए दिये थे हाँ तो मैं ही तो हूँ वो गरीब और बेसाहरा आउरत जिसका पती उस पर ध्यान नहीं देटा है बेबी पढ़ना कभी भरोसा ही नहीं करना चाहिए देखो मैं कैसी लग रही हूँ बहुत अच्छी लग रही हूँ बिना देखे ही अच्छी लग रही हूँ तुम मुझे थोड़ी देखोगे तुम तो जमाने भर की ओरतों को देखोगे नहीं बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही हूँ हाँ तो तुम्हें मैं क्यों अच्छी लगूँ तुम्हें तो जमाने भर की ओरते अच्छी लगेंगे ऐसा है मैं मुझे बंद कर लेता हूँ कुछ नहीं बोलूगा हाँ तो तुम मेरे बारे में क्यों बोलोगे तुम तो जमाने भर की ओरतों के बारे में बोलोगे हाँ करो तो प्रॉबलम ना करो तो प्रॉबलम कुछ मत बोलो तो प्रॉबलम सही कहा गया है औरतों को बोलने से तो भगवान भी नहीं रोक सकता